Welcome students, class 12th के विस्टास बुक के चैप्टर 4 The Enemy के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमने आपके लिए टोटल 8 mcqs प्रिपेयर किए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, ताकि हमने जो चैप्टर पढ़ा है उसकी टेस्टिंग हो जाएगी कि हमने जो आपको पूरा चैप्टर पढ़ाया है टोटल 6 पार्ट्स में और आपने बहुत ध्यान से डीपली उसको स्टडी किया है, तो आपके एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में आने वाले आप इन mcqs को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the writer of the chapter The Enemy, यानी The Enemy chapter के लेखक कौन है। आपके चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको एक ऑप्शन को इसमें सेलेक्ट करना है। आप अभी अपना चुनाव कर लीजिए, फिर मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। ये एक तरीके से आपकी टेस्टिंग है और आपको साथ ही साथ क्वेश्चंस भी याद हो रहे हैं। जरूर आपने आपका आंसर मैच कर लिया होगा और इसका सही जवाब है D, Pearl S Buck. D इसका सही आंसर है। Number 2, what is the name of the maid servant of Sadao? Sadao की जो नौकरानी थी उसका नाम क्या है? सदाओ की नौकरानी का नाम हाना, यूमी, मारिया, जूली। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आपको एक का चुनाव करना है और इसका सही जवाब जी हाँ बिल्कुल आपको आ गया, जिन्होंने स्टडी की है, बी ऑप्शन है यूमी, ये बी इसका आंसर है। Number 3, who was superstitious among these? ये जो आपके यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से सबसे ज़्यादा सुपरस्टिशियस कौन था? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, हाना, यूमी, कुक और गार्डनर। चार ऑप्शन हैं, इनमें से कौन सबसे ज़्यादा सुपरस्टिशियस थी या था? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं और इसका सही जवाब है डी, गार्डनर। और सुपरस्टिशियस का मतलब होता है अंधविश्वासी। जब उसने कहा था कि सदाओ तुम्हें ये जो समुद्र ने इसको एनिमी को मारा है, हमारे दुश्मन को, और गोली ने भी इसको मारा है, चट्टानों ने इसे मारा है, तुम बहुत बड़ा पाप कर रहे हो, हमें माफ़ नहीं करेंगे क्योंकि तुम इसे बचा रहे हो, जबकि समुद्र और गोली ने तो उसका काम किया है। तो इस प्रकार से अंधविश्वासी था, उसमें डी ऑप्शन आएगा। आगे बढ़ते हैं, question number 4, Sadao was sent to America to study. Sadao को अमेरिका भेजा गया था पढ़ाई करने के लिए, सर्जरी, मेडिसिन, पॉलिटिक्स या बोथ ए एंड बी, यानी सर्जरी और मेडिसिन दोनों। एक ऑप्शन आपको चुनना है, क्या सर्जरी के लिए, मेडिसिन के लिए, पॉलिटिक्स के लिए या दोनों के लिए, सर्जरी और मेडिसिन के लिए। तो इसका सही जवाब है आपके D, both and A and B, क्योंकि उसके पिता ने दोनों के लिए भेजा था। Question number 5, Sadao was sent to America at the age of and came back at the age of. Sadao को अमेरिका भेजा गया था, कितनी उम्र थी तब, और जब लौट कर आया तब उसकी उम्र कितनी थी, एज कितनी थी। अब यहाँ पर पहले वाले में 25, सेकंड वाले में 30, पहले वाले में 22, 22 की उम्र में भेजा था, 28 की में आया, 24 की में भेजा था, 30 की में वापस आया, 22 की उम्र में भेजा था, 30 की उम्र में वापस आया। चार ऑप्शन है, आपको चुनाव करना है, सही सेलेक्ट करना है कितनी उम्र में भेजा था और कितनी उम्र में वो वापस आया था। और इसका सही जवाब है डी 22 एंड 30। आगे बढ़ते हैं question number 6, the name of the American soldier was. जो अमेरिकन सोल्जर जो एनिमी था, उनका दुश्मन जिसका सदा उन्हें इलाज किया था, उसका नाम था ब्रायन, फिलिप, रोजर, टॉम। इन चार में से उसका क्या नाम था, ये आपके सामने ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं। और इसका सही जवाब, जी हाँ बिल्कुल आपको सही आया है, इसका सही जवाब है डी टॉम। इसके बाद आगे बढ़ते हैं question number 7, what was written on the battered cap of the man. उस व्यक्ति की बैटर्ड यानी फटी हुई कैप टोपी के ऊपर क्या लिखा हुआ था? Indian navy, Japan navy, America navy, US navy, क्या लिखा हुआ था इन चार में से? और आपको सही जवाब चुनना है इनमें से क्या लिखा हुआ था जिससे पता लगा, और यह है यूएस नेवी डी। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, what did the general have as private. General के पास निजी तौर पर कौन सी, कौन सी चीज़ थी इनमें से? निजी तौर पर पुलिस, सर्वेंट्स, डॉक्टर्स और असेसिन्स, इनमें से क्या था उस जनरल के पास? पुलिस थी उसकी अपनी, या नौकर थे निजी, निजी डॉक्टर्स थे, असेसिन्स थे, क्या थे इनमें से? और इसका सही आंसर आएगा डी असेसिन्स। असेसिन्स यानी किलर्स, हत्यारे, जो उसने सदाओ को एडवाइस किया था कि तुम चाहो तो मैं उस आपके घर पर जो वो दुश्मन सैनिक है उसको वहीं पर मरवा दूंगा, और मेरे पास प्राइवेट असेसिन यानी हत्यारे हैं जो उसकी उसको मारकर और उसकी बॉडी को भी फेंक देंगे। इस प्रकार ये हमने 8 क्वेश्चंस आपके लिए किए हैं यहाँ पर प्रिपेयर। फिर भी आगे एग्जाम तक हम आपके लिए और ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs और सभी तरीके के वीडियो लेकर आते रहेंगे। इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर करें और अपने चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें स्टूडेंट्स। Thank you.